यहाँ एक तालिका है जो पारंपरिक करियर पथ प्रबंधकों और उद्यमियों के बीच के अंतर को दिखाती है। इसकी शुरुआत मकसद से होती है। हालाँकि एक पारंपरिक करियर पथ प्रबंधक थोड़ा जोखिम के साथ स्थिरता चाहता है। एक उद्यमी अमीर होने की तलाश करता है, भले ही इसमें उच्च जोखिम शामिल हो। जब गतिविधि की बात आती है तो एक पारंपरिक प्रबंधक प्रतिनिधि मंडल और प्रबंधन में विश्वास करता है। एक उद्यमी खुद चीज़ें करके प्रबंधन करता है। जब असफलता की बात आती है तो एक पारंपरिक प्रबंधक विफलता से बचने की इच्छा रखता है, लेकिन एक उद्यमी के लिए असफलता का मतलब है कि एक प्रयोग खत्म हो गया है, अगला बहुत निकट है। जब निर्णय लेने की बात आती है तो एक पारंपरिक प्रबंधक ऊपरी प्रबंधन का पालन करता है, लेकिन एक उद्यमी सक्रिय रूप से अपना निर्णय लेता है।
यह वास्तव में बहुत ही दिलचस्प था दिव्या मैम, और मुझे पता चला कि सफल उद्यमी बनने में क्या शामिल होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका हमेशा स्वागत है अनिल।